साथ श्रीकाल जी मैं स्वाध सक्सेना पंजाबी खबरा वेकरिया आप सब्दा स्वागत करदी खबराई शुवाध करंगे पर उस्तों पर लगजे लेंच से खेती करुना खिलाब किस्तान अंदूला लगाता है इचारी किसान आगवाने मोदे सरकारनल गलबात ली नो मैंबरीक मेटी बनाओ दिया खबरादा किता खंडन किया सरकारनल गलबात करंगे सारे जित्वनिया दिया आगो शोम निकली दल दे विधायक शर्ण जी सिंग टीलों ने पंजाब सरकार ते तिखा निशाना साधिया किया पंजाब सरकार दे बजट वेश लोकाल ली नहीं दिती गई कोई एहम रहार हर्याना वीज पाच वजे जीपी सरकार ली आज प्रिख्यादी करी आज कॉंग्रेस वोलो विधान सभाविज बेप रोसगी प्रस्ताव लें अंदा चापिगा खेती करुणा खिलाफ किसान अंदोलन लगातार ही जारी है इसे तेहत किसान अगू जोगिंदर यादव अथे डॉक्टर दर्शन पाल ने एक प्रेस कांप्रेंस दोरान की है कि नो मेंबरी कमेटी बारे कोई फैसला नहीं कीता गया सुझी सिंग फूल दे अजे कमेटी बनान बारे मीडिया नू दिते बियान अते रूग्दू सिंग वलोवी इस पुष्टी किते जान बारे डॉक्टर दर्शन पाल ने किया कि दोवा अगवानाल इस बारे गल करांगे उन्हें कि इस कमेटी दे मेंबरादा सरकार नाल गलबात वीच कोई लेना देना नहीं है स्विध किसान मोशा ने प्रेस नोट जारी करके सबस्ट किते है कि केंद सरकार नाल गलबात लेए नो मेमरीक मेटी बणाए जान दिया खबरां गदने दिली सरकार ने इब बजट पेश कीता है दिली दे उपमुक मंत्री अते वित मंत्री मनीशी सोधिया ने इब बजट नो पेश कीता है जिजदी थीम देश प्रक्ती रही दिली वेच इस साली 79,000 क्रोड रुपे दा बजट पेश कीता गया वित मंत्री मनीशी सोधिया ने किया है कि दिली देविच से सिवामा दे लई कुल 9944 क्रोड दा बजट है जो की कुल बजट दा 14 फेश दी है उन्हें किया कि दिली देविच सरकारी हस्पतालां विच क्रोना वैक्सीन लग दी रहेगी मुफ्त क्रोना वैक्सीन ली पंजाक रोड पेदा बजट है दिली वीच रोजाना 45,000 वैक्सीन लगाए जा रही है शेती ही एह समर्था 60,000 तक पहुंच जावेगी दिली वीच अगले साल तो बीबियां देली विशेश महिला मुहला क्लिनिक दी शुरुआत की थी जावेगी जिस वीच बीबियाना जूडियां बीमारियां दे स्पेशलिस्ट डॉक्ष्रां तो त्यानात की तचाविदा होम आईसलेसन और प्लाजमा दोना ऐसी विवस्थाएं थी जो इनोवेटिव थी और जिनकी वज़े से दिली का कोरोनर मेनेजमेंट बाकी लोगों के लिए भी सीखने के लिए एक मिसाल बना एक प्रेजना बना अध्यक्ष महुदा अब वैक्सीन उपलब्ध हो जाने से इस रोग के खात्मे के लिए एक आशा की नई करण जगी है सरकार ने सबको समान रूप से वैक्सीन उपलब्ध कराने के लिए एक योजना बनाई है और वरत्मान में सरकार के पास रोजाना जब मैं ये बात लिख रहा था तो 45,000 लोगों को रोजाना वैक्सीन लगाने की शमता है और जिसे एक दो दिन के अंदर अब बहुत जल्द 60,000 वैक्सीन पर डे लगाने की शमता में हम लोग तयारी कर रहे है दिली में हमारी सरकार ने लिया है कि दिली के लोगों को कोविड की वैक्सीन सरकारी अस्पतालों में लगातार निशुलक ही उपलब्द कराई जाए इस नई योजना आम आदमी निश्रल कोविड वेक्सीन के लिए में 50 करोड रुपे की राशी अलग से प्रस्तावित करता है अधर्ष महुद है कोविड से मिले हुए नवहों को ध्यान में रखते हुए स्वास्तेवा में विस्तार के लिए सरकार ने विबिन परियोजनाओं के लिए 1293 करोड रुपे की राशी अवंटित की है यह परियोजनाओं है जौलापुरी सिरस्पूर माधिपूर विकास्पूरी में नई अस्पतालों का निर्मान 19 मौजुद अस्पतालों को नए रूप देना नए अस्पतालों और नए रूप देने का काम पूरा हो जान नो बिजनेस आइडिया लई उठ्षाय कितशावेगा दिलीवीच नर्सरी तो अठ्मी सकता निवा सिलिपस आवेगा दिलीदा अपना बोर्ड बनाया जावेगा दिलीवज क्रीब सो स्कूल आफ एकसी लेंस बनाया शावेगा जिस वेच नौमी तो बार में जमात अगरे स्कूल शामिल की तिचानगे। नवी से बार में क्लास के बच्चों के लिए एंत्रप्रोर्शिप माइंडसेट पाठेक्रम सुरू किया गया है। इसका मकसद है बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, रिस्क टेकिंग, सेल्फ मेनिजमेंट जैसे हैं जो जिनने हम 21st century skills कहते हैं उनको विकास करना, एंत्रप्रोर्शिप के तहट इस साल हम 11-12 के बच्चों को उनकी उद्यम शीलता के ब्रदर्शन के लिए 2,000 रुपए प्रती बच्चे की सीडबनी उपलब कराएंगे और बच्चों को अफसर देंगे कि वो अकेले या छोटे-छोटे समूओं में बि उपनी कराएंगे और वहां से पास हुए प्रजेक्ट को फिर हम प्रती बच्चा 2,000 रुपए सीड मनी के हिसाब से फंड करेंगे और ताकि बच्चे के अंदर रिस्क टेकिंग कैपर बिल्टी उसकी बढ़ें उसको बिजनिस करना, इनोवेटिव तरीकों पे अपना काम क अदम उठा रही है, वो है कि पहली पहला है नरसरी से आठ्वी गख्षा के लिए नया सलिवस तयार किया जा रहा है, दूसरा है दिल्ली का अपना शिक्षा परिक्षा बोर्ड इस्थापित किया जा रहा है और तीसरा है दिल्ली में 100 स्कूल ओफ एक्सलेंस इस्थापित क बज़र दिया गला ने बज़र चे जो कहा से होता करक्व नहीं रहता आज जड़ी गल कर देया ना कैसी लेडीज नो बसादे बिच जगा फ्रींग दे रहे हैं कर रहे हैं पर नहीं कोई नदे कोई नहीं मारी पाय पूझ नार होगा ताके एक रूप री देकर दो दीजा टिक्टा कट लांगे इनना अपना खञाना पर न कोशिच कीती है हैं शारा कोजों कर रहेना यह बहुत मारा कर रहे नोग अलुक्त कद्रफा कर बंढ़ा कर यह जिल नहीं सुखलताम सब्सक्राइखते सैंज्ड जारी नहीं किता गया गाराते उ स्वार्फट मंसी अपने पनमे पुलिस दी तका मुकी भी होई है जिस तो बाद परधान हर गोविंद कौर ने पुलिस महिला मुलाजमा ते महिला अंगनवाडी वरकरा नाल छेट खानी करन दोश्वी लगाए ठेकम लाजम संगर्श मोशा दे कारकूना वोलो पट्याला दे वेच रोस परधाशन कीता गया जिस दुरान उना केंद सरकार दे किलाव रोस रैली कड़ी आते जीले दे बजार वेच तोल वजा के नारेवाजी की थी इस मौके होना किया कि केंद सरकार वलो बनाए खेती कानून किसाना लेई का तक ने अते इसे बाबत जागरुकता पैदा करन दे लेई ओहो रोस परधाशन का रही ने नाली हुरा किया कि पंजाब सरकार ने छीका मुलासवान उफका करन दी गल आखी सी पर वादा अज तक पुरा नहीं किता गया हर्यना विच पाचपाच जेजेपी सरकार दिली अज प्रिख्या दी करी है अज कॉंग्रेस फॉलो विदान सभा वेच बे प्रोस्गी परस्ताव लेंदा चाह रहे है इस दुरान पाइवाल जेजेपी दे विधायक देविंदर बबली ने वड़ा ब्यान देता है उन्हें कि है कि दुश्यन चोटा रानों पूरी पार्टिस में सरकार तो वख हो ज आ रहा है उन्हें कि है कि अजुए हलाद बन गईने की सरकार नाल तुरंत गट जोड तोड देना चाहिए है उन्हें कि सो दिना वेच विधायक दाल दियां कई मीटिंगां हो याने पर कोई फैसला नहीं होया है उन्हें कि हुण सरकार तो समर्थन वापस लैंड दावेला आगया है जाँ हुआ है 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 ज़क तो देली सरहते चौल रहे कि सोना देतरने पर दश्न वेज हों तक 88 लोकादी मौत हो चुकी है यह जू आनकारी हर्याना सरकार ने बजट शैशन दोरान दिती हर्याना सरकार ने क्या है कि मर्ण वाले अठाट व्यक्तियां वीचो पंदरा लोका दिमौत हो गई है जोदो की दो लोका ने आथम हत्या की थी यह बरन वाले वीचो इक हर्याना तो अते संताली पंजाब तो ने हर्याना सरकार ने किया कि मिर्थकानु वित्ती सायता जा नोक्रियां दें दा कोई विचार नहीं है दस दे की कॉंग्रेस दे सिक्ती जवाब का मचलानों पर राजपाल दे समोधन ते विच्वार वठांदर दुरान इस मोधे ते काफी हंगामा भी होया है कॉंग्रेस विजायक अते साब का सिख्या मंत्री गीता पूरकल ने दोश लगाया कि अंदाता सडका ते ने पर उस दी किद्रे सुनवाई न एक मता पास करके सिख्खाने शुरू हो रहे 14 मार्श नों नवे साल देशी नवा साल नों सरकारी तोड़ते मानता दे देती है उक्तिजानकर दिन दिया वर्ल्ड सिख पार्लिमेंट देख वार्डिनेटर हिमत सिंग ने कि है कि एसी कौम लई बहुत ही खुशी परया दिन जम्कश्मीर दे सोपोर वीच सुरख्याबला नों वड़ी काम्याबी हासल होई है सुरख्याबला ने एक अतवादी नों मार गिराया जम्कश्मीर दे आई जीपी विजेव कुमार ने दसे की मारे गए अतवादी दी पच्छान अलबदर चीफ गने खवाजे दे है कि मारे गए अतवादी दे गोल वनों हत्यारा ते गोला भरूद समेथ होर समगरी ब्रामत कीती गई है सर्च ओपरेशन चारिये तरन तरन वेच एक जवाई वलो अपने सोहरे नू बहरे मी देनाल कतल करन दा मामला सामनी आया ली च्वाणकारी मनसार दलेर सिंघ पोतर कीन घंशर फसल से तोरान उस दी महँगे थे मात हो गई है पुलिस थाना केमिकरन वोलो लाश्नु कव्य प्चिला के कारवाई शुरू कर दिती गई है इस सवन्दी थाना मुकी नरिंदर सिंग नेकी है कि दोश्री उपर सक्त तो सक्त कारवाई किती ज़ाएगी अमिरिसर दे बॉर्ड नमबर 82 पलाक लोनी दे पारक विखे कुछ अट बचाते ने पढ़ान मंतरी निरंदर मोधी बारे पद्दे शब्दावली दिवारा ते लिग दिती है इना ही नहीं फ्लेक्स बोड़ा ते पियें मोधी दे तस्वीर ते कालक मली गई है जिस दे चल दे पाच पावर क्राम विख काफी रोस वेखणू मिल रहे है उना ने दिवारा ते लिखे अखरा ते रंग फेरेया ते परशाशन तो मांग कि ते क्यों जिम्मेवारा खिलाब कारवाई क पंजाब दे नौजवान नशुयांते नजाइज हत्यार रखन दे शौक नू लैके अपरादां दे दल्दल विच पस्दे जा रहे है नी अते शौक ही उनानू जेल दियंस लाखा बिच्चे पहुंचा रहे है नी इस तरहां दी ताजा मिसाल वेखण मिली नाबा विकिये जुते नाबा सदर पुलिस वालो एक नौजवान नो दो देसी पिस्टल अते दस जिंदा कार्थू समित गरफतार किता गया है नाबा दे डियस पी राजेश कुमार चीबर ने किया कि इस नौजवान को लो दो देसी पिस्टल अते दस जिंदा कार्थू समित गरफतार कित एलिगा?